हेलो दोस्तों, मेरा नाम है धीरेन्द्र। आज की जो वीडियो है उसमें बात करेंगे एडवर्टाइजिंग की कितने टाइप की होती है, एडवर्टाइजिंग की क्लासिफिकेशन समझेंगे। इस वीडियो में पूरा डिटेल में समझने वाले हैं। इस वीडियो के नोट्स डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं बिना कोई देरी के। तो देखिए, एडवर्टाइजिंग के कई सारे क्लासिफिकेशन है। अगर हम देखें तो एक है एरिया के हिसाब से, एरिया के हिसाब से क्लासिफिकेशन समझेंगे। एक होती है Audience के हिसाब से। एरिया के हिसाब से होता है कि भाई आपको एडवर्टाइजिंग लोकल करते हो, रीजनल बेसिस पे, नेशनल बेसिस पे, कैसे करोगे एडवर्टाइजिंग। Audience के हिसाब से कि भाई कंज्यूमर के लिए करनी है, इंडस्ट्रियल के लिए करनी है, ट्रेड है, प्रोफेशनल है, कैसे करनी। Media के हिसाब से भी होती है, प्रिंट Media, इलेक्ट्रॉनिक वगैरह। Function के हिसाब से कि भाई आपका किस वजह से आप एडवर्टाइजिंग कर रहे हो, आउटडोर कर रहे हो, डायरेक्ट एक्शन वाली कर रहे हो, कैसे। स्टेज के हिसाब से, पायनियर, कॉम्पिटिटिव, ये समझेंगे। तो सबसे पहला समझते हैं classification on the basis of area, area coverage, कि एरिया coverage के हिसाब से एडवर्टाइजिंग कैसे होती है। तो देखो, अगर आपको एरिया के हिसाब से करनी है तो पहला है लोकल, लोकल एडवर्टाइजिंग, यानी कि अगर आपको आसपास के लोगों को ही सिर्फ सामान बेचना है। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर सहारनपुर में हूँ, सहारनपुर यूपी में है जैसे आपको पता है, तो सहारनपुर यूपी में ही सामान बेचना है तो ये लोकल एडवर्टाइजिंग आएगी। आपको रिटेल एडवर्टाइजिंग बोलते हैं उसे, कि बेसिकली ये कौन, ये लोकल रिटेल स्टोर, क्योंकि सामान जो बिकेगा वो हम कहाँ से खरीदते हैं, कंज्यूमर खरीदेगा लोकल रिटेल स्टोर से। तो ये लोकल रिटेल स्टोर एडवर्टाइजिंग करते हैं। डिपार्टमेंटल स्टोर्स छोटे मोटे जो बने होते हैं, कोऑपरेटिव स्टोर्स होते हैं, सेलिंग क्लोथ, साड़ीज, जो भी कंज्यूमर गुड्स बेचते हैं वो करते हैं एडवर्टाइजिंग, ये जो लोकल लेवल पे काम करते हैं और लोकल कस्टमर के लिए भी होती है सारे। जैसे कि होर्डिंग लगा दिया आपने, पैम्पलेट बिकवा दिया, पोस्टर लगा दिए, पैम्पलेट, पोस्टर, होर्डिंग्स, ये सब कॉमन सोर्स है एडवर्टाइजिंग का इसमें। तो ये एडवर्टाइजिंग होती है आपका शॉप डेकोरेशन में, अच्छे डेकोरेशन कर दिया आपने, लोकल न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजिंग कर दी, मैगजीन में, पोस्टर में, साइन बोर्ड, होर्डिंग जैसे मैंने आपको बताया, लोकल सिनेमा हाउस में भी एडवर्टाइजिंग हो सकती है कई बार। तो ये चीज होती है। एक होता है रीजनल एडवर्टाइजिंग, ये थोड़ा सा बड़ा होता है, लोकल लेवल से थोड़ा बड़े लेवल पे होती है रीजनल। रीजनल मतलब होता है क्षेत्र के बेस पे, ये वाइडर coverage होती है थोड़ी सी, यानी कि एक पर्टिकुलर रीजन के हिसाब से। सपोज करो मैंने कहा कि सहारनपुर, तो एक बेसिकली आपने लोकल एडवर्टाइजिंग कर दी, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि सहारनपुर के अंदर ठीक है, मतलब कि एक स्टेट के अंदर कह रहा हूं मैं, मान लेते हैं, मान लेते हैं कि आप, मैंने कहा कि सहारनपुर में एक यूपी के अंदर एडवर्टाइजिंग करनी है, यूपी के अंदर, तो उसे क्या बोलेंगे? Regional advertising. UP के अंदर सहारनपुर में कर रहा हूं तो उसे बोलेंगे लोकल, लेकिन यूपी के अंदर कर रहा हूं तो रीजनल होगा। तो एक पर्टिकुलर रीजन में कर रहा हूं, सपोज करो एक स्टेट के अंदर या एक स्टेट से ज्यादा स्टेट के अंदर, जहां पर एक कॉमन लैंग्वेज बोली जाती है, कॉमन प्रोडक्ट बिकता है, उसे क्या बोलेंगे? Regional language, regional advertising. Suppose करो कि आपको यूपी में एक भाषा चलती है या पंजाब में एडवर्टाइजिंग कर रहे हो, तो पंजाब में पंजाबी लैंग्वेज चलती है, तो आप सारी एडवर्टाइजिंग कैसे बनाओगे? पंजाबी पंजाबी बनाओगे, पंजाबी के हिसाब से एडवर्टाइजिंग करोगे, उनके लोगों के हिसाब से, उनके रीजनल न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजिंग करोगे, उनकी मैगजीन में करोगे, उनके टीवी शोज में, उनके रेडियो में जा जाके एडवर्टाइजिंग करोगे। समझ रहे हो बात को? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपने देखा हो कई बार रीजनल रेडियो चैनल पे जाते हैं लोग बहुत सारे, वहां एडवर्टाइजिंग करते हैं नए नए प्रोडक्ट लॉन्च करने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट तरीका है ये। फिर आपको पता है नेशनल एडवर्टाइजिंग यानी कि पूरे कंट्री लेवल पे आप कर रहे हो, ज्यादातर यही होती है एडवर्टाइजिंग। ये होती है मास Media, ये बहुत बड़े लेवल पे होगी जिसमें आप पूरी कंट्री में टारगेट कर रहे हो, नेशनल न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजिंग करोगे, नेशनल रेडियो चैनल पे, नेशनल टेलीविजन पे, जैसे जी न्यूज पे आ रही है एडवर्टाइजिंग, आज तक पे कर रहे हो, ठीक है, बहुत बड़े बड़े एडवर्टाइजिंग होती है। तो ज्यादातर बड़ी बड़ी कंपनी जैसे कि Hindustan Unilever limited, Godrej, Bajaj, detergent soaps वाली कंपनी, टूथपेस्ट, सब ऐसे ही करती है। फिर होते हैं इंटरनेशनल, अगर आपका प्रोडक्ट बाहर भी बिकता है, एक देश से बाहर भी बिकता है, यानी कि अगर आप मल्टीनेशनल कंपनी हो, एमएनसी हो, तो फिर आप बाहर करते हो। एक्सपोर्टर करता है बेसिकली, ये बाहर एडवर्टाइजिंग करता है फॉरेन कंट्री में। तो जैसे एयर इंडिया, अदर एयरलाइंस, वो क्या करते हैं, अपने प्रोडक्ट सर्विस को all over the world advertising करते हैं। कोका कोला, पेप्सी, ये पूरे दे, पूरी दुनिया में बिकता है, बाहर एडवर्टाइजिंग करते हैं उनके लोकल एडवर्टाइजिंग एजेंसी के थ्रू। बहुत सारे एडवर्टाइजिंग एजेंसी होती है वहां की, वो करवाती है, वो करते हैं, ठीक है। उसके बाद समझते हैं अगला, अगला है हमारा on the basis of audience. अब Audience के हिसाब से एडवर्टाइजिंग अलग करते हो, जैसे कंज्यूमर एडवर्टाइजिंग। अगर आपका प्रोडक्ट है कंज्यूमर प्रोडक्ट है, कंज्यूमर मतलब जो यूज करता है उसको खरीदेगा और यूज भी करेगा, उसे कंज्यूमर बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल टूथपेस्ट, टी, चाय पत्ती वगैरह बेच रहे हो आप, डिटर्जेंट, सोप बेच रहे हो आप, ठीक है, ये सब फैमिली के साथ, जो मतलब जो अपने लिए यूज करेंगे या अपने फैमिली के लिए यूज करेंगे, उसे बोलते हैं कंज्यूमर प्रोडक्ट्स। तो वो वाली एडवर्टाइजिंग जहां तक कैसे करते हो आप, टीवी पे करते हो, रेडियो पे करते हो, Media प्रेस पे करते हो, ये कंज्यूमर एडवर्टाइजिंग होती है। एक होता है इंडस्ट्रियल। इंडस्ट्री का मतलब हो गया कि आप एडवर्टाइजिंग उसको कर रहे हो जो यूज नहीं करेगा प्रोडक्ट। फॉर एग्जाम्पल ए ने सामान बेचा बी को और बी ने आगे बेचा सी को, तो सी यूज कर रहा है तो सी माना जाएगा कंज्यूमर और बी माना जाएगा कस्टमर और ए सेलर। तो इंडस्ट्रियल एडवर्टाइजिंग इसे बोलेंगे कि ए ने मान लो बी के लिए करा, क्योंकि बी को आगे सामान सी को बेचना था, तो इंडस्ट्रियल एडवर्टाइजिंग होती है। इंडस्ट्रियल गुड्स के लिए होती है, जैसे कि मशीनरी बेच रहे हो आप, प्लांट इक्विपमेंट, स्पेयर पार्ट होते हैं, ठीक है, औजार वगैरह बेच रहे हो, जो इंडस्ट्रियल यूजर के लिए होते हैं, कस्टमर बोलते हैं उसे, ठीक है। तो ये एडवर्टाइजिंग होती है उनके ट्रेड जर्नल में, ट्रेड डिक्शनरी में, बिजनेस मैगजीन में होती है, समझ रहे हो बात को, जो वो पढ़ते हैं, तो ये चीज होती है। उसके बाद ट्रेड ट्रेड एडवर्टाइजिंग भी होती है। ट्रेड एडवर्टाइजिंग का मतलब क्या है? बेसिकली ये मैन्युफैक्चरर वगैरह करते हैं, जो मैन्युफैक्चरर है या डिस्ट्रीब्यूटर है, मतलब होलसेलर्स को और रिटेलर को परसुएट करने के लिए, ताकि वो मेरा स्टॉक खरीदे। ट्रेड एडवर्टाइजिंग बेसिकली होती है जो आप डिस्काउंट वगैरह देते हो ना, उसी को बोलते हैं बस। मतलब आपने कस्टमर को कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए जो आपने डिस्काउंट वगैरह दे रहे हो, स्कीम्स निकाली आपने कि ताकि आपका प्रोडक्ट ज्यादा बिके। ये होती कंज्यूमर के लिए नहीं है, ज्यादा किसके लिए होती है? उसके लिए होती है जो आगे सामान बेचते हैं। सपोज करो कि ए मैन्युफैक्चरर है, उसने आगे सामान होलसेलर को बेचना है, होलसेलर रिटेलर को बेचना है, तो मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर के लिए स्कीम निकाली कि आप मेरा प्रोडक्ट खरीदो जल्दी से, तो आपको मैं फटाफट बेच दूँ, आपका प्रोडक्ट आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। होलसेलर रिटेलर की स्कीम निकाली कि भैया अगर आप इतने का प्रोडक्ट खरीदोगे, इतना इतना का सामान खरीदोगे बल्क में, तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इसको बोलते हैं ट्रेड एडवर्टाइजिंग, ताकि फटाफट प्रोडक्ट बिके उनका। एक होता है प्रोफेशनल एडवर्टाइजिंग, जो प्रोफेशनल लोग करते हैं, जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर्स बेसिकली अपना एडवर्टाइज करते हैं। जैसे कि अगर सपोज करो मेरी कोचिंग इंस्टीट्यूट है, तो मैं प्रोफेशनल एडवर्टाइजिंग में आऊँगा। टीचिंग एक प्रोफेशन है, तो उसमें आप एडवर्टाइज कर रहे हो अपना प्रोडक्ट अल्टीमेट कंज्यूमर के लिए, तो प्रोफेशनल एडवर्टाइजिंग बोलेंगे। अगले ही बात करते हैं on the basis of media. Media के हिसाब से सपोज करो, अब Media कई तरीके के होते हैं। प्रिंट Media है, प्रिंट Media का मतलब जो जैसे न्यूज़पेपर्स, मैगजीन, जर्नल जो छपते हैं, जो प्रिंट Media का मतलब जो प्रिंट होते हैं। तो बेसिकली न्यूज़पेपर की कमाई ही एडवर्टाइजिंग से ही होती है, वही वो कह रहा है। न्यूज़पेपर, जर्नल, मैगजीन, इनकी कमाई कैसे होती है? एडवर्टाइजिंग से। तो प्रिंट Media सबसे पॉपुलर एडवर्टाइजिंग है। एडवर्टाइजिंग बहुत मास मीडियम पे होती है। एडवर्टाइजिंग का तो ये मेन सोर्स है न्यूज़पेपर कमाने। न्यूज़पेपर में तो कमाई ऐसी होती है उनकी, न्यूज़पेपर वालों की कमाई यही होती है, ठीक है। Print media is a very very mass media advertising, जो कि बहुत ज्यादा बढ़ रही है सालाना। फिर होता है इलेक्ट्रॉनिक Media, ऑनलाइन, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक हो गया या ब्रॉडकास्ट Media भी बोलते हैं।
जैसे आप आप प्रिंट नहीं होता ये सामान, आप रेडियो पे कर रहे हो जाके, बहुत पॉपुलर है रेडियो पे जाके करना, रेडियो पे कर रहे हो, टेलीविजन पे कर रहे हो, मोशन पिक्चर्स होती है, वीडियो पे कर रहे हो, यूट्यूब पे कर रहे हो, इंटरनेट पे कर रहे हो, तो बेसिकली बहुत है। रेडियो में क्या होता है कि आपको सुनना होता है, रेडियो में दिखता कुछ नहीं है, आप सुनाई सुन सुन क्या, तो बहुत सारे रेडियो जॉकी होते हैं, जैसे आरजे बोलते हैं, वो करते हैं एडवर्टाइजिंग जाके, वो एक शो चलाते हैं, उसमें शो में एडवर्टाइजिंग करते हैं। वो रेडियो एडवर्टाइजिंग बहुत ज़्यादा पॉपुलर है अर्बन एरिया में, बहुत ज़्यादा, सॉरी रूरल एरिया में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। टेलीविजन बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, जिसमें आप देख भी सकते हो उसको, एड को सुन भी सकते हो। बहुत ज़्यादा स्पॉन्सर्स प्रोग्राम होते हैं, जैसे यूट्यूब वीडियो पे आप देखते हो कि कई सारे स्पॉन्सर्स आते हैं, है ना। मूवीज में कई बार एडवर्टाइजिंग कर लेते हो आप। अगला देखे तो आउटडोर Media भी होता है बहुत सारा, जैसे पोस्टर्स, नियॉन साइंस, साइंस कई कई बार होते हैं ना, आपको साइंस लगा देते हो, बोर्ड लगा दिया बाहर। ट्रांजिट बीच बीच में आप देखते हो जैसे हाईवे पे कई बार ऊपर ऐड आ गई प्रोडक्ट की, है ना, पोस्टर लगा पड़ा है। कई बार आप जहाँ खरीदते हो सामान, पॉइंट ऑफ परचेज जैसे बोलते हैं, वहाँ एडवर्टाइजिंग करवा दी। तो ये बहुत पॉपुलर तरीका है जहाँ जिससे लोगों के दिमाग में घुस जाता है प्रोडक्ट। और भी कई सारे Media है, कैलेंडर्स होते हैं, डायरीज होती है, डायरीज में एडवर्टाइजिंग होती है, सिनेमा में होती है, मेल के थ्रू होती है, कई सारे और Media, ठीक है। अगला अगला है on the basis of function, function के हिसाब से बेसिकली एक होता है direct action and indirect action. यार डायरेक्ट एक्शन का मतलब होता है कि मैं एडवर्टाइजिंग कर रहा हूँ, फटाफट से रिस्पॉन्स मिले मुझे, फटाफट से। जैसे अगर टीवी पे एडवर्टाइजिंग कर रहे हो तो फटाफट से रिस्पॉन्स नहीं मिलता, लेकिन एक होता है डायरेक्ट जिसमें फटाफट से रिस्पॉन्स मिलता। जैसे आपने डिस्काउंट सेल करवाया, जैसे ही आप डिस्काउंट दोगे तुरंत सेल होगी। Gift order, free gift offer दे दिया आपने, मतलब सेल होगी तो आपको फ्री गिफ्ट मिलेगा, तो उससे तुरंत सेल होती है। मेल ऑर्डर कूपन मिलेगा आपको, तो इससे क्या होता है कि बहुत ज्यादा तुरंत एडवर्टाइजिंग से रिस्पॉन्स आता है। डिस्काउंट दे दिया, फ्री गिफ्ट ऑफर दे दिए, ये सब चीजें। एक होता है न्यूज़पेपर में कर रहे हो, टेलीविजन पे, इससे आपका इनडायरेक्ट होती है ये, नहीं मतलब सॉरी, ये Media जो यूज होते हैं यहाँ पर, डिस्काउंट सेल्स वगैरह, ये जो मेल ऑर्डर है, ये न्यूज़पेपर और टेलीविजन पे ज्यादा यूज करते हो आप। एक होता है इनडायरेक्ट एडवर्टाइजिंग, जो कि बेसिकली लोगों को सिर्फ इन्फ्लुएंस करने के लिए होती है, मतलब एडवर्टाइजर का ब्रांड के प्रमोशन के लिए होती है। मतलब आप ये नहीं चाहते कि तुरंत आपका प्रोडक्ट बिके, आप सिर्फ ऐड करना चाह रहे हो। एडवर्टाइजर चाहता है कि मेरे प्रोडक्ट, मेरा Audience डेवलप हो, मेरे ब्रांड के बारे में जाने। सबसे बड़ा एग्जांपल दूं, रजनीगंधा। रजनीगंधा बेसिकली पान मसाला है, है ना, आपको पता होगा, बार बार आती है। और ये रजनीगंधा अपना आपका नाम घुसाना, आपके दिमाग में वो नाम घुसाना चाहता है। वो आपको नाम यूज करके, चाहे इलायची का प्रोडक्ट बेच रहा हो, लेकिन नाम यूज करके आपको कुछ और भी बिकवाएगा। समझ लो मैंने बात को। एक होता है इंपीरियल ब्लू, इंपीरियल इंपीरियल ब्लू सीरीज आई थी गाना की, बेसिकली वो इंपीरियल ब्लू शराब का ब्रांड था और लेकिन गानों की सीरीज चलाता था ताकि ब्रांड, ब्रांड आपका दिमाग में घुस जाए, है ना। और आप देखते हो कि कई सारे एडवर्टाइजिंग करते हैं। फिर होता है प्राइमरी और selective advertising. Primary advertising basically trade association और कोऑपरेटिव ग्रुप करते हैं। बेसिकली ये करा जाता है आपका ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा जो है प्रोडक्ट और सर्विस को यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल कॉफी बोर्ड जो है, कॉफी जो बनाने का बोर्ड है, वो एडवर्टाइजिंग करेगा ताकि कंज्यूम करे ज्यादा कॉफी, कॉफी ज्यादा लोग खरीदे। तो प्राइमरी एडवर्टाइजिंग करते हैं जो एक एसोसिएशन होते हैं किसी की, मान लो ट्रेड एसोसिएशन है जो कॉफी का प्रोडक्ट बेचती है, तो वो कॉफी को प्रमोट करेगा ना, उसे बोलते हैं प्राइमरी। मतलब जो वो जिस चीज का एसोसिएशन है उस चीज का प्रमोशन करते हैं। एक होता है सेलेक्टिव एडवर्टाइजिंग, मतलब कि बहुत सारे मार्केटर क्या करते हैं, ब्रांडेड प्रोडक्ट को ही सिर्फ एडवर्टाइज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एडवर्टाइजर जो है वो सेलेक्टिव डिमांड, मतलब अपने प्रोडक्ट का सिर्फ एक ब्रांड है उसी को सिर्फ प्रमोट करना चाहता है। मतलब कि एक एडवर्टाइजर है उसके कई सारे प्रोडक्ट है लेकिन वो कुछ ही ब्रांड को सिर्फ प्रमोट करना चाहता है, इसे बोलते हैं सेलेक्टिव, मतलब चूजी है, बहुत ज्यादा चूजी है, बहुत ज्यादा अपना मेन प्रोडक्ट को सिर्फ प्रमोट करना चाहता है। जैसे कि पेप्सी, कोका कोला, सिर्फ यही पेप्सी प्रोडक्ट, और भी इसके सारे प्रोडक्ट हो गए लेकिन इसी को प्रमोट करता है खाली वो। एक होता है, समझ आ गया, प्राइमरी एडवर्टाइजिंग में जैसे कोई ट्रेड एसोसिएशन है, जिस चीज की एसोसिएशन है वो सिर्फ उसी के प्रोडक्ट सर्विस प्रमोट करेगी। फॉर एग्जाम्पल कॉफी बोर्ड है तो कॉफी प्रमोट करेगी। सेलेक्टिव में सेलेक्टिव कुछ ही लोग प्रमोट करेंगे प्रोडक्ट, कुछ ही ब्रांड को प्रमोट करते हैं एडवर्टाइजर, सारे नहीं करते हैं, ये चीज होती है। एक होता है product and institutional advertising. Product और सर्विस एडवर्टाइजिंग होती है कि एक प्रोडक्ट और सर्विस को या ब्रांडेड हो या अनब्रांडेड हो उसको प्रमोट करने के लिए, सिंपल से बात है, प्रमोट होती है वो प्रोडक्ट होती है। एक होता है इंस्टीट्यूशनल एडवर्टाइजिंग। बेसिकली इंस्टीट्यूशन होता है कि अपना नाम बढ़ाने के लिए, ताकि मेरे ऑर्गेनाइजेशन का नाम बढ़े, गुडविल हो, यानी कि नाम हो मेरे ऑर्गेनाइजेशन का। क्योंकि सारे लोग एडवर्टाइजिंग प्रोडक्ट और सर्विस को बिकवाने के लिए नहीं करते, अपना इमेज के लिए करते हैं। तो जो इमेज के लिए करते हैं उसे बोलते हैं इंस्टीट्यूशनल, और जो बिकवाने के लिए करते हैं प्रोडक्ट को उसे बोलते हैं प्रोडक्ट एडवर्टाइजिंग। लास्ट हमारा क्लासिफिकेशन होता है Stages के हिसाब से। तो Stages के हिसाब से समझेंगे। देखो सबसे पहला एडवर्टाइजिंग में कौन सा होता है, सबसे पहला है advertising at the pioneer, pioneering stage, यानी कि जब पहली बार आप नया प्रोडक्ट इन ला रहे हो मार्केट में, तो आप सिर्फ क्या करना चाहते हो, Audience को जागरूक करना चाहते हो, अवेयर करना चाहते हो। तो उसके लिए होते हैं पहली स्टेज पे एडवर्टाइजिंग एट पायोनियरिंग स्टेज, जहाँ पर आप सिर्फ बताना चाहते हो Audience को अपने बारे में, परसुएड यानी कि उसको उकसाना चाहते हो कि मेरा प्रोडक्ट बाय करे, वो इन्फ्लुएंस करना चाहते हो, प्रभावित करना चाहते हो, अपने प्रोडक्ट के बारे में अलग अलग फीचर बताना चाहते हो, समझ गए। दूसरा होता है एडवर्टाइजिंग एट कॉम्पिटिटिव Stages, मतलब कि जब आपका प्रोडक्ट अब अवेयर हो चुका है मार्केट में, आपका प्रोडक्ट लोग जानने लग गए हैं, अब आप एडवर्टाइजिंग इसलिए कर रहे हो ताकि आप कंपटीशन को फेस कर पाओ, क्योंकि कंपटीशन मार्केट में बहुत तगड़ा है, तो आपको सर्वाइव करने के लिए अपना ब्रांड बनाना पड़ेगा, मतलब अब आपको मार्केट में टिकना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको एडवर्टाइजिंग करनी पड़ती है ताकि आपका प्रोडक्ट बिके, सेल्स बढ़े, वरना आपका पीछे रह जाएगा ब्रांड। फॉर एग्जाम्पल आप देखते हो कि स्नैपडील, अमेज़न, फ्लिपकार्ट, बहुत सारे प्लेयर है ई कॉमर्स में, लेकिन इसमें ज्यादातर प्लेयर सारे बंद हो चुके हैं। स्नैपडील बिल्कुल खत्म होने की कगार पे आ गए, अब ये प्रमोशन भी नहीं करता अपना। अमेज़न नंबर वन पे है, स्नैपडील तो इसलिए कंपटीशन को फेस नहीं करता है स्नैपडील, ये वो कह रहा है। फिर होता है एडवर्टाइजिंग रिटेंटिव स्टेज, रिमाइंडर। अब आपका मान लो प्रोडक्ट जो है काफी बहुत बड़ा हो चुका है मार्केट में, आपका प्रोडक्ट काफी बड़ा शेयर है मार्केट के अंदर आपका प्रोडक्ट का। अब कई बार क्या होता है, आपको सिर्फ याद दिलाने के लिए लोगों को, रिटेंशन के लिए, रिटेंटिव एडवर्टाइजिंग बोलते हैं इसे, कि लोगों को बस याद दिलाना है कि हाँ आप भी मार्केट में हो, आपका भी कोई नाम का प्रोडक्ट है, उसे बोलते हैं रिमाइंडर एडवर्टाइजिंग या रिटेंटिव एडवर्टाइजिंग। जैसे आपने कई बार देखा होगा मैगी की एड वो है पहले बहुत आती थी, अब नहीं आती, कभी कभार आती है बस अब, ताकि रिमाइंडर के लिए कि हाँ भाई मैगी को लोग भूल ना जाए, है ना। गूगल की भी आप एड देखते हो, गूगल की भी एड आती नहीं थी, लेकिन कई बार अब आ जाती है ताकि लोगों के मन में रिमाइंडर आता रहे कि हाँ गूगल नाम का कोई चीज है, समझ रहे। तो रिमाइंडर होती है ताकि लोगों के दिमाग में रहे, क्योंकि कोई क्योंकि बाद में प्रोडक्ट क्या होगा, डिक्लाइनिंग स्टेज पे जाएगा, तो इसलिए उस समय आपको रिमाइंडर लाना बहुत जरूरी है लोगों के दिमाग में, जिससे लोग भूल ना जाए प्रोडक्ट के बारे में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ अच्छे से आपको समझ में आएगा। आज की वीडियो में अच्छे से आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, all the best, मिलते हैं अगली वीडियो में।